दच्छड अफ्रीका वो देश जिसने हमेशा अविश्व सनी एक गार नामे कर दिखाए बड़े बड़े टार्गेट चेस कर दिखाए आओ बात और है कि उसे हमेशा उसके बड़े मैचों में चोक करने वाली लाइलाज बिमारी के लिए बेहत बदनामी का सामना करना पड़ा लेकिन इस बात को भी भुलाया नहीं जा सकता कि समय समय पर साउथ अफ्रीका क्रिकेट टीम ने विश्व क्रिकेट को एक से बढ़कर एक सूपर स्टार्ट ही है चाहे वो बल्ले बाज हूँ या गेद बाज दच्छड अफ्रीका की पेस बैटरी ने भी गेद बाजी में चार चान लगाए जाहां बैटिंग में डिबिलियर्स, डुपलेसिस, स्मिथ, डुमिनी, मिलर, गिप्स जैसे दिगजों ने इस खेल की शान बढ़ाई मोई दच्छड अफ्रीका की पेस बैटरी ने भी गेद बाजी में चार चान लगाए चाहे वो नबे की दर्शक में डुनाल्ड उलाओक हो या फिर हमारे बचपन को यादगार बनाने वाले फिल्लैंडर मॉर्ने मॉर्कल और सर्वकालीन महान डेलेस्टन जो पांच साल तक दुनिया के नमबर वन बॉलर है लेकिन जब मॉर्कल की पीक जा चुकी थी और चोटो से घ्रस्त होकर स्टेन का डाउन फॉल आ गया सब सब की मन में यही सवाल उठा कि क्या फिर कभी दच्छड अपरीका को ऐसा कोई खोखार गेदबाज मिलेगा जो इनकी लेगेसी को आगे बढ़ा सके लेकिन उसकी गेदबाजी बहत आतिलाना थी छोटी हूमर सेवाए 150 किलो मीटर प्रती घंटे की रपतार से गेदबाजी किया करता दोनों तरह स्विंग कराने में उसे महारत प्राप्त थी नहीं नहीं अपने पहले मैच में हैट्रिक लेकर उसने वो कारणामा कर दिखाया जो आज तक कोई नहीं कर सका जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं छोटी हूमर में विर्शु क्रिकट में आग लगा देने वाले स्खिलाडी की जिसकी गिंती अब दिखजगेद बाजों में होती है बड़े-बड़े बल्ले बाजों के लिए नाइट मेर और इस समय के आवल गेदबाज करगिसो रबाड़ और कि आप जानते हैं कि जो रबाड़ा आज क्रिकट में इतना नाम कमा चुके हैं जो बड़े बल्ले बाजों के लिए नाइट मेयर हैं और दरहसल क्रिकट खेला ही नहीं चाहते थे क्या था पूरा मामला आज के इस वीडियो में हमें जानेंगे और जाती साथ इनकी लाइफ से जुड़े और विदिन चस्प किस से इस वीडियो में आपसे साचा करेंगे तो बनेर इस वीडियो में हमारे साथ शुरू सेंथ और हाँ बहुत दिनों से आपने से बहुत सारे दर्शकों की करगिसो रबाड़ा पर वीडियो बनाने को लेकर के डिमांड आ रही थी तो अगर आप उनी में से हैं तो वीडियो को पूरा पूरा जरूर देखेगा करगिसो रबाड़ा का जर्ण में 25 में उनिस पंचानबे को जर्ण सपर्ग में हुआ रबाड़ा के पिता एक डॉक्टर है वहीं उनकी मा एक वखील है आको बता देगी रबाड़ा वेंदा समधाय को बिलॉंग करते हैं जो कि अक्सर डार्क कंपलेशन के होते हैं उन्हों पने पढ़ाई ब्रेंश्टन पैरलल मीडियम स्कूल से पूरी की रबाड़ा को बच्पन से ही रगभी में बेहर रोजान था वह एक रगभी खिलाडी बनना चाहते थे लेकिन आफ सीजन में वह क्रिकट भी खिला करते हैं अपने स्कूल की रगभी टीम में स्थान आजिल कर उन्होंने अपने स्पोर्स करीर की चरुआत की सब कुछ अच्छा चल रहा था लेकिन एक दिन उनका ये सपना तूट गया जिब दच्छल प्रीका के लेबल एक रगभी सेलेक्शन में उन्हें नजर अंदाज कर दिया किया इसके बाद रबाड़ा ने क्रिकट में ही अपना भविश्य बनाने की सोच ली रबाड़ा ने भी जूनियर लेबल पर धेरो मैच खेले और अपने गेम में खाफी सुधार किया और स्पोर्स स्कॉलर्शिप भी आसर की साल 2013 में रबाड़ा ने टुमस्टिक रिकट में अपना खादम रखा लेकिन इस सत्र मुनका प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा पर कहते हैं न कि हीरे की असली परख एक सच्चे जोहरी को ही होती है पर ये काम किया सौथ अफरीका क्रिकेट टीम के सेलेक्टर्स ने जिनोंने उनकी काबलित को पैचाया और 2014 में होने वाले अंडर 19 वर्ड कप के लिए टीम में रबाड़ा का चैन हुआ और रबाड़ा ने इस मोके को दोनों हाथों से कबूल करते हुए ट्रूर्णमेंट में कमाल कर दिखाया और अपने टैलन के खजाने को सभी फैन्स के सामने बहुँ भी बेश की अप्तिज दर्रा रफ्तार दोहरा स्विंग और सटीक लाइनलेंथ की घातक समाबेश जातीम की ये दे मानों खोद ये कह रही थी कि क्रिकेट की दुनिया में राज करने वाला रफ्तार का नया सवदा गरागया है उनका वो खोपसूरत एक्षन कमाल का स्मूथ रनर अप अगाज़ब की सीम पोजिशन सब कुछ पोईट्री इन मोशन था और शेलिये के साथ सेमी फानल मुखाबले में तो अरबाड़ा ने 25 रन देकर 6 विकट लिये और अपने तूफानी स्पेल से खुब गहर भर पाया अब हर तरफ उनीके जर्चे थे इनकी शांदार गेदबाजी की दम पर इस विशुकप को दच्छिर फ्रीका ने जीत लिया 14 विकट लेकर दूसरे हाईस्ट टेकर विकट रे रबाड़ा इस टोनामेंट की खोज रहे और अपने जवर्दास प्रदरसिंग की बदलत पुन है मैस तीन महीनों बाद Northern District की फ्रंचाइजी टीम लाइंस का कॉंट्रेक्ट भी मिल साल 2015 में उन्हों ने डॉल्फिन्स के खिलाब एक मैच में 105 रन देकर 14 विकट लिये जिसमें दूसरी पारी में 23 रन देकर 9 विकट जटके उससे 7 साल पहले कारणामा उनी के हमबतन डेल स्टे ने कर दिखाया था रबाड़ा की गेद बल्ले बाजों से मुश्किल सवाल पूछ रही थी और अपने अन प्लेबल गेद बाजी से उन्हों ने हर्स प्लास करिकट में को अराम मचा दिया इसकी बदलत ने अब दठर फ्रीकर के सीनर टीम से भी गुडावाया और नॉब्र 2014 में और फ्रेले के खिलाब टी-ट्विंटी गेल अपने इंतराश्रे डिकट में कदम रख दिया पर उन्हें पहले मैच में कोई विकट नहीं मिला अगले साल बांगलादेश के खिलाब इने अपना ओडियाई डेवी करने का मुखा मिला यहां जो उन्होंने करके दिखाया ऐसा करने का आप और हम किवल सोची सकते हैं अपने ड्रीम डेवी पर उन्होंने हैट्रिक लेडा जिसने तमीम अकबाल, लिटन दास और महमो दोला जिससे नामी बल्लेबाजों के विकट शामिल थे अपने डेवी पर ही हैट्रिक लेने वाले मैच दूसरे गेत पाच पने तीन उबर, तीन मेडन और मातर सोला रिंदेक कर छे विकट शटक वे मैण आप दे मैच पले इसके कुछी से मेबाद उन्होंने मुहली ट्रिस्ट में अपने ट्रिस्ट रेवी किया आलगि इस मैच में उन्हें विकट टेक ही मिला लेकनों विकट था किंग को हलेका खाता भी खुला तो क्या कवाल के खलाडी से जो जड़कियां उन्होंने में दी उससे एक बात तो साफ हो गए ये बंदा क्रिकट की दुनिया में तबाही मचा देगा और ऐसा ही वा 2016 चन्वरी में इंग्लेंड के कराब चोथे टेस्ट में चोटिल स्टैन और फिलेंडर की एपसेंस में कमजोर दिखरे अटेक का रबादा ने मोर्चार समाला और पहली पारी में साथ और दूसरी पारी में 6 विकर्ट चेटक कर अकेली ही इंग्लेंड की कमार तोड़ दी और अपने नाम तेरा विकर्ट किये अपनी गातर गेदबार जी के लिए मनाब दमाच में 2016 जुलाई में क्रिकट साथ अफरीका की एनवल आवार्ड सेरेमनी में रबादा ने शेह वार्ड अपने नाम की और ऐसा करने वाले वे अपने देश के पहले खिलाडी बढ़ गे और ये कहार अभी थमा नहीं था 2017 के इंग्लेंड दोरे पर लॉफ टेस्ट में रबादा ने इंग्लेंड के पूरे बैटिंग ओर्डर को दैस नैस करके रख दिया और 49 रंदेकर 4 विकट जटक इंग्लेंड को मातर 153 रनों पर धेर कर दिया इसी स्पल के बाद इंवरान ताहिर को पीछे छोड़ वाइसी सी रैंकिंग में नंबर एक गेदबाज भी बने 2017 यूँ समय था जब इस गातक गेदबाज को आईपेल में दिल्ली की टीम ने उन्हें अपने साथ चोड़ा और उन्होंने इस लिंग में डेवियो किया इसके बाद 2018 मान उन्हें भारत के खिलाब पहले टेस्ट में पाच विकट जटक टेस्ट रैंकिंग में शीर सस्थान पराप्त किया यह उस साल था जब करगी सोर अबाड आपने पीक पर थे उनके इस प्राइम भार में हम कई खोगाई स्पल के साक्षी पने इस साल उन्होंने सरवादिक विकट पे लिए साथ 150 विकट लेने वाले सबसे येंग खिलाडी भी बने एक श्रांदार प्रदरसर की बदलो तुन्हें क्रिकट साथ अफरीका दारा क्रिकेटर आफ दाइयर के अवार्ड से भी नवाजा गया और एक वाज फरसे उन्होंने छे वाज जीतने का कार नामा दोबारा कर दिखाया जिसमें ओडियाई, टेस्ट और क्रिकेटर आफ दाइयर जीसे आवाज शामिल थे 2019 क्राइपिल में रबाडा ने खुब कहए ढ़ाती गेटबाजी की और दिली कैपिटल्स का मोर्चा समालते हुगे 25 विकट जटके जो की इस टोर्नमेंट में दूसरे सरवाधिक थे लेकिन 2020 के अगले सीजन उन्होंने कमी पूरी कर दी और सरवाधिक 30 विकट जटक परपल कैप अपने नाम की भाले ही उन्होंने छोटी उमर में खुब भुलंदी हासल की लेकिन अपने गुसे के चलते उन्हें कई बार फटकार का सामना भी करना पड़ा अपते इस गितब इसके बाद उन्हेंट ने गुसे पर गाबो किया और गेज से सभी को खामोश। 2021 टीटी वेश्व कप में इंगलेंड के खिलाब फैट्रिक लेते ही वे टीटी में ये कारणावा करने वाले पहले अप्रीकी गेद भाजबाने साल बदलते गए, जर्सी बदलती गई, अप पाबिस होके और एक अना घलत नहीं होगा कि इस वक्त वे क्रिकेट के दुनिया में सरवस्रेश्ट तेजगेद बाच है, इनके पास रोपेस, जन्विन स्विंग और टेस्ट मैच का भरपूर स्टेमना, कलातना मिस्टर, एक अथलेट वाली लाजवाग फैजिक और एक प मैनों में अंडर रेटेट है, इनके अधिक बात नहीं होती है, उनके आकड़ों को अगर देखा जाए, तो उनके नाम साथ टेस्ट, नवासी उडियाई, चहपंडी प्रेंटी में करमशा, दोस्तों सी, 137, अठ्थान बेकट है, साथी तीनों फ़र्मेट पैट्रिक लेने नमस्कार